नमस्कार, मैं नासिर हुसैन और आप देख रहे हैं kisan tak. इस वक्त हम मौजूद हैं Institute of Himalayan Bioresource Technology Palampur Himachal Pradesh में। ये उसी इंस्टीट्यूट IHBT का एक हिस्सा है जो टी गार्डन है। ये है kangra tea, जिसको कि kangra tea के ग्रीन टी के रूप में बहुत इस्तेमाल किया जा रहा है और ये काफ़ी फेमस टी है। लेकिन ये आसाम और दार्जिलिंग की जो चाय है, जो चाय की पत्ती है, उससे अलग है, क्योंकि इसका इस्तेमाल ग्रीन टी, हर्बल टी के रूप में होता है। और जिस तरह की चाय हम आमतौर पर पीते हैं, शुगर और मिल्क एडेड, वो उसे इस तरह से नहीं पिया जाता है kangra tea को। तो kangra tea का अपना एक क्या इतिहास है, क्यों ये सिर्फ इसी बेल्ट में यानी kangra और धर्मशाला के आसपास ही इसका उत्पादन होता है, क्यों दूसरी जगहों पर नहीं हो पाया? लेकिन IHBT वो कोशिश कर रहा है, क्योंकि IHBT kangra tea को एक पहचान दिलाने के लिए काफ़ी टाइम से काम कर रहा है। अच्छी बात ये है कि kangra tea जितनी हिमाचल प्रदेश में होती है उसका ज़्यादातर हिस्सा एक्सपोर्ट हो जाता है यूरोपियन कंट्रीज़ में, सिंगापुर में और जो अरब देश हैं वहाँ भी। तो kangra tea का अपने क्या इतिहास है, इसकी जो खासियत है, जो क्वालिटी है वो क्या है, इसके बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं IHBT के scientist doctor Sanat Sujat Singh. Doctor Sanat, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि आप थोड़ा सा kangra tea के इतिहास पर रोशनी डालें।
जी ज़रूर। नमस्कार। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो kangra tea है, ये इसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का स्टेटस प्राप्त है और हमारे संस्थान ने इसके जीआई स्टेटस के लिए काफ़ी योगदान दिया है। और जो kangra tea थी ये ब्रिटिशर्स के टाइम यहाँ पे एस्टेब्लिश की गई। लगभग 150 साल पहले यहाँ पे ब्रिटिशर्स ने kangra tea को कल्टीवेट करना शुरू किया। और ये जो आज आप देख रहे हैं kangra tea का बगीचा, तो यहाँ पे ये जो ओरिजिनल 150 साल पहले के प्लांट्स लगे हुए हैं वो आप देख रहे हैं। और ये
मतलब एक सेकंड माफ़ कीजिएगा, मैं आपको टोक रहा हूँ। जो प्लांट्स यहाँ लगे हैं वो 150 साल पुराने हैं, जो ब्रिटिशर्स ने शुरुआत की थी।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी हाँ जी। और इसके साथ ही मैं ये भी बताना चाहूँगा कि ये जो यहाँ पे जो वैरायटी लगाई जाती है kangra tea की, ये चाइना टाइप है। ये चाइना टाइप जो है ये बेसिकली ऑर्थोडॉक्स टी के लिए यूज़ की जाती है, क्योंकि जो इसकी क्वालिटी है और जो इसका गुणवत्ता है वो इस यहाँ का जो ये जो वेस्टर्न हिमालयन रीजन है, मिड हिल जोन है, यहाँ पे इसकी बेस्ट क्वालिटी आती है। इसके अलावा चाय की और भी जगह लगाई गई, लेकिन वहाँ पे क्वालिटी वाइज इतनी अच्छी इसकी ना तो प्रोडक्शन आई और ना ही इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी आई। तो इस संस्थान ने इसके जो इसकी हस्बेंड्री है, रख रखाव है चाय का, उसके ऊपर बहुत सारा काम किया हुआ है। यहाँ पे जो प्लांटर्स हैं, टी जो जिनकी टी एस्टेट्स हैं, वो उनको सपोर्ट किया है थ्रू टेक्निकल नो how कि कब इसमें प्लांटिंग किस टाइम करनी चाहिए, प्रूनिंग कब करनी चाहिए, प्लकिंग किस ढंग से होती है और इसमें जब डिज़ीज़ आता है तो कैसे उसको कंट्रोल किया जाए और प्रोडक्शन के कौन कौन से इसमें साइकिल आते हैं सीज़न वाइज। तो इन सब चीज़ों के ऊपर हमारे संस्थान ने काम किया है और यहाँ के जो प्लांटर्स हैं और टी बोर्ड ऑफ इंडिया है, उनके माध्यम से हम लोगों ने ये जो टेक्नोलॉजी है वो यहाँ के जितने भी टी एस्टेट्स हैं सभी में पहुँचाई है। इसके साथ ही मैं ये भी बताना चाहूँगा, क्योंकि जब से ये जो लेबर की इसमें बहुत रिक्वायरमेंट रहती है, ख़ास करके जो स्किल्ड लेबर होता है, क्योंकि जो टी प्लकिंग है वो एक बहुत ही स्किल का काम होता है और जो आम जो लेबर है वो इसको करने में बहुत टाइम लगाता है। तो स्किल लेबर की कमी की वजह से जो यहाँ पे बहुत सारा जो टी प्लांटेशंस थे वो अबेंडन हो गए थे और प्रोडक्शन बहुत कम हो गया था। तो उस इशू को एड्रेस करने के लिए हमारे संस्थान ने यहाँ पे टी मैकेनाइजेशन के ऊपर बहुत काम किया है और अलग अलग तरह के जो प्लकिंग मशीन्स हैं वो डेवलप हुए हमारे संस्थान में। मतलब उनकी टेस्टिंग की गई कि कौन सा जो प्लकिंग मशीन है वो ज़्यादा सूटेबल है। तो उसी के अंतर्गत इसमें एक वन मैन प्लकिंग मशीन है जिसमें कि लगभग 10 गुना ज़्यादा जो प्लकिंग का उत्पादन है वो बढ़ जाता है। और उसी ढंग से एक 2 मैन प्लकिंग मशीन है जिससे कि दिन का जो उत्पादन है प्लकिंग का वो 20 गुना बढ़ जाता है एज़ कम्पेयर टू कि जो मैनुअल जो हम लोग टी प्लकिंग करते हैं।
मैनुअली। डॉक्टर सनत, जैसा आपने बताया कि ये इस बेल्ट की में ये then है kangra tea और यहाँ का एक ख़ास मौसम है जिसकी वजह से ये हो रही है। क्या देश में कोई दूसरी जगह ऐसी भी है जहाँ kangra tea का उत्पादन किया जा सकता है और IHBT उसके लिए कोशिश कर रहा है?
जी हाँ, ज़रूर। जैसे उत्तराखंड में हम लोगों ने ये जो चाय के बागान हैं वहाँ पे भी चाय के पौधे सप्लाई किए हैं और कुछ वेस्ट बंगाल में भी जो कुछ चाय बागान है वहाँ पे प्लांटर्स यहाँ से पौधे ले जाते रहे हैं और वहाँ पे भी हम लोग जो kangra tea के हैं कुछ हम लोगों की जैसे अपने संस्थान की जो हमारी वैरायटी है हिम्स फुर्ती, उसको हम लोग प्रमोट कर रहे हैं कल्टीवेशन के लिए।
यहाँ हिमाचल में लगभग 2000 हेक्टेयर का एरिया जो है वो अभी टी प्लांटेशन के अंतर्गत है और लगभग 1 मिलियन केजी मतलब 10 लाख किलो जो मेड टी है वो यहाँ से उत्पादन होता है। तो इसको हम लोगों का संस्थान जो है वो इस जो प्रोडक्शन को है और ज़्यादा सुदृढ़ करने की कोशिश कर रहा है। इसमें हम लोगों का जैसे किसानों को एडवाइजरी रहती है कि किस समय पे फर्टिलाइज़र डालना है, किस समय पे इरिगेशन रखना है प्लांटेशन में, जिससे कि उनका जो उत्पादन है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ सके।
डॉक्टर सनत, जैसा आपसे बातचीत के दौरान मालूम हुआ कि kangra tea को एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है कई कंट्रीज़ में, तो मौजूदा वक्त में इसके एक्सपोर्ट का स्टेटस क्या है?
इसमें एक्सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। जो हमारे ख़ास यहाँ पे टी एस्टेट्स हैं, जैसे रायपुर tea estate है, फिर वाह tea estate है, मान tea estate है, तो ये लोग काफ़ी बड़ी मात्रा में हर साल यहाँ से टी एक्सपोर्ट करते हैं। और टी एक्सपोर्ट के लिए मैं ये भी बताना चाहूँगा कि काफ़ी स्ट्रिक्ट मापदंड हैं, क्योंकि उसमें पेस्टिसाइड रेजिड्यू नहीं होना चाहिए और उसमें उनके कई कंडीशंस होते हैं जिनके अनुसार हमें अपनी जो मेड टी है उसको हमें प्रेजेंट करना होता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमारा जो संस्थान है वो इन सभी टी एस्टेट्स को सपोर्ट करता है और समय समय पर एडवाइज़री जारी करता है कि कब उन्हें जैसे कीट जो कीड़े होते हैं उनसे कैसे बचाव किया जा सके चाय का, या फिर जो बीमारी आती है इसमें उससे कैसे बचाव किया जा सके। तो इन सब चीज़ों के ऊपर हमारा संस्थान काम कर रहा है।
तो देखा दर्शकों आपने, जो हिमाचल प्रदेश की पहचान भी है kangra tea, ये उसी के बाग में हम खड़े हुए हैं। और जितना इसका उत्पादन होता है, जैसा डॉक्टर सनत ने बताया कि जितना उत्पादन होता है उसका एक बड़ा हिस्सा एक्सपोर्ट हो जाता है यूरोपियन कंट्रीज, सिंगापुर और अरब देशों को। उसके बाद हमारे देश में जो इसका इस्तेमाल है वो ख़ास तौर से हिमाचल प्रदेश में है और देश के दूसरे हिस्सों में भी है, लेकिन हम इसको ग्रीन टी के रूप में पीते हैं। अगर इतिहास की बात करें तो 150 साल पुराना इतिहास है। और अच्छी बात और एक ख़ास बड़ी बात यह है कि इस चाय के बागान में वो 150 साल पुराने चाय के पौधे भी आज भी मौजूद हैं। तो इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें kisan tak पर।
अकेले अन्नदाता किसानों के जीवन में परिवर्तन लाने के लिए डीबीटी के माध्यम से 3.5 लाख करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि डीबीटी के माध्यम से अन्नदाता किसानों के खाते में गया है।
इस आसमानी तस्वीर को देखकर आपको झीलों के किसी शहर का एहसास हो सकता है, लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है तो आप पूरी तरह से गलत है। ये बुंदेलखंड है। दरअसल इस परिवर्तन के पीछे है खेत तालाब योजना। केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत चल रही इस स्कीम ने इतना बड़ा आकार ले लिया कि सूखा क्षेत्रों में नई क्रांति आ गई। खेत तालाब योजना में सरकार किसानों के खेत में ही तालाब बनवाती है ताकि तालाब में बरसात का पानी जमा हो, उस पानी से 12 महीने सिंचाई की सुविधा मिले, तालाब में मछली पालन भी हो ताकि भूजल स्तर और किसानों का जीवन स्तर दोनों ही ऊपर उठे। इस योजना के तहत सबसे ज्यादा जोर बुंदेलखंड पर दिया गया। विंध्य क्षेत्रों में मिर्जापुर और सोनभद्र को चुना गया तो पठारी क्षेत्रों में सरकार ने प्रयागराज पर ध्यान केंद्रित किया। किसानों को इस बात के लिए तैयार किया गया कि वो अपने खेत के एक छोटे से हिस्से में तालाब बनवाए ताकि उनके खेतों में फसल बढ़े और आय बढ़े।
वैसे हमने पहला तालाब बनवाया था गांव में, और इसी तालाब बनाने का मेन उद्देश्य हमारा था कि हमारे यहाँ का जल स्तर नहीं था, पानी के साधन नहीं थे, बोर नहीं थे। हम नहर से मात्र दो पानी ले पाते थे, उसमें भी कभी कभी एक ही पानी मिलता था बरसात की नहर नवंबर तक। अब जब से हमने तालाब बना लिए, हमारा जल स्तर भी ठीक हो गया, हमारा बोर भी ठीक अब चल रहा है।
छोटे तालाबों को बनाने में 1,05,000 रुपए की लागत आती है, जिसका 50% यानी 52,500 रुपए सरकार की ओर से दिए गए। बड़े तालाबों को बनाने में 2,28,400 रुपए की लागत आती है, जिसका 50% यानी 1,14,200 रुपए का अनुदान सरकार की ओर से दिया गया। 6 साल के अंदर पूरे प्रदेश के अति दोहित इलाकों में 70,272 हेक्टेयर जमीन सिंचित हो गई। बुंदेलखंड की सूखी धरती पर भी एक बार फिर हरियाली छाने लगी।
वाटर लेवल जो है ज़मीन का वो सही लेवल में रहता है, और क्योंकि हम ज़मीन से अगर कुछ ले रहे हैं प्राकृतिक से तो उसको भी देना हमारा ज़रूरी काम बनता है।
इस योजना को बुंदेलखंड ही नहीं पूरे प्रदेश ने हाथों हाथ लिया। प्रदेश में तालाब पर तालाब बनने लगे और योगी सरकार के 6 सालों के कार्यकाल में तालाबों का ग्राफ बढ़ता ही चला गया। योगी सरकार ने पहले साल 2017-18 में 1011 तालाब बनवाए, जबकि अगले साल 2018-19 में इसका 4 गुना 3989 तालाब बनवाए गए। 2019-20 में यूपी सरकार ने इससे भी ज्यादा 5261 तालाब बनवाए और 2020-21 में जब कोरोना के कारण भारत के लिए कठिन समय आया, उस वर्ष भी यूपी सरकार ने 4427 तालाब बनवाए। 2021-22 में पूरे प्रदेश में 5388 तालाब बनवाए गए और 2022-23 में नए तालाब बनवाने की संख्या सर्वाधिक 6306 तक पहुंच गई। इस तरह खेत तालाब एक मिशन बन गया और 6 वर्षों में पूरे प्रदेश में 26,382 नए तालाब तैयार हो गए। ये योजना ऑनलाइन चल रही है। किसान घर बैठे राज्य सरकार की वेबसाइट पर आवेदन करता है, खेत के एक हिस्से में तालाब बनवाता है, खेती की लागत कम करके अपनी आय बढ़ाता है और आज किसान बुंदेलखंड की पहचान बदल रहा है।